Hello dear students, welcome to my channel easy pharma with kalyani. हमारे आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि pregnancy kit test, pregnancy test जो की जाती है किट की किट की हेल्प से, तो वो किस तरह से की जाती है, पॉजिटिव कब होता है, निगेटिव कब होता है, कब करनी चाहिए, तो ये सभी details information जो है हम इस वीडियो में लाए हैं। तो वीडियो को जो है एंड तक जरूर देखिएगा। तो पहला आपको क्वेश्चन यही आएगा कि periods miss hone ke kitne din bad pregnancy test करना चाहिए। तो सबसे पहले आपकी पीरियड miss hone ke सात दिन बाद जो है आपको ये टेस्ट करनी होती है, pregnancy test. या आपके periods इरेगुलर है तो आप अपनी डेट से चार या पांच दिन आगे पीछे बढ़ाकर सात दिन काउंट करके टेस्ट करें। आपको सुबह मॉर्निंग में सबसे पहले यूरिन से ही टेस्ट करनी है, उससे बहुत जल्दी रिजल्ट पता चलता है। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है कि मॉर्निंग वाली यूरिन से ही जो है आपको ये टेस्ट करनी होती है। तो यूरिन को किसी भी साफ बर्तन में ही ले, यानी साफ सुथरे बर्तन में ही आपको यूरिन को कलेक्ट करना है और उसके बाद जो है आपको टेस्ट करनी है। सी टी ये दोनों लाइन आपकी डार्क पिंक आती है तो आप प्रेग्नेंट हो। तो यहाँ आप किट में देख सकते हैं कि सी और टी दो लाइन दी गई है आपका, आप यहाँ यूरिन ड्रॉप डालते हैं, अगर ये दोनों लाइन जो है आपकी पिंक आ रही है, डार्क पिंक आ रही है, तो आप जो है प्रेग्नेंट हो सकते हैं। सी टी में से सी ज्यादा डार्क और टी हल्की लाइट है तो इससे भी आप जो है प्रेग्नेंट है। तो ये भी चीज आपको याद रखनी है, अगर सी लाइन आपकी डार्क है और टी लाइन हल्की सी लाइट है तो भी आप जो है प्रेग्नेंट है, ये पॉजिटिव हो सकता है। और सी टी में से आपकी सिर्फ सी लाइन ही पिंक आती है और टी में कुछ नहीं है तो आप प्रेग्नेंट नहीं है। तो ये भी चीज आपको जो है ध्यान में रखनी है। और सी टी में से कोई भी लाइन पिंक नहीं है तो इनवैलिड, मतलब आपको दोबारा चेक करना है दो या तीन दिन बाद कि आप जो है प्रेग्नेंट है या नहीं करके। सी टी में से अगर टी बहुत लाइट आ रहा है तब भी इनवैलिड है, दोबारा टेस्ट करें। तो ये भी आपको याद रखना है, टी बहुत लाइट आ रहा है तो वो टेस्ट इनवैलिड है, यानी जो है आप प्रेग्नेंट नहीं है, तो आप दो तीन बार दोबारा टेस्ट कर सकते हैं। सी टी में से अगर टी बहुत डार्क आ रही है तब भी इनवैलिड है, आपको दोबारा टेस्ट करना चाहिए। तो ए बी सी टी में से अगर टी बहुत डार्क आ रही है तब भी इनवैलिड है, टी पूरी फेंट लाइट आ रही है तब भी इनवैलिड है। तो आपको ये जो टेस्ट है दोबारा टेस्ट करनी चाहिए। pregnancy kit कभी-कभी कभी भी खराब भी आ जाती है, इसलिए वो सही से काम ना करे तो दूसरी चेंज करके टेस्ट करो, यानी एक बार ही टेस्ट करके आप कंफर्म मत हो जाना, दूसरी।
कभी-कभी ये भी हो सकता है प्रेगनेंसी किट खराब भी हो सकती है, तो दोबारा भी आप टेस्ट करके पता लग सकते हैं, यानी वो जो किट है वो चेंज करके भी टेस्ट आपको करनी है। अगर एक बार में सही पता ना चले तो दो या तीन बार टेस्ट करके देखें, पॉजिटिव आते ही तुरंत डॉक्टर से मिलने जाए। तो ये थे हमारी पूरी की पूरी information regarding the pregnancy test kit. तो आपको अगर ये इंफॉर्मेटिव लगे तो लाइक वीडियो को जो है लाइक जरूर करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ जो है शेयर जरूर करें। Thank you for watching the video.